Audio Jungle.
Subscribe करें B news को और बेल आइकन दबाएँ।
बहुचर्चित काला हिरण शिकार मामले में फिल्म अभिनेता सलमान खान दोषी करार दिए गए हैं। इसके साथ अन्य सभी आरोपियों अभिनेता सैफ अली खान, अभिनेत्री नीलम, सोनाली, तबू और दुष्यंत सिंह को बरी कर दिया गया है। 28 मार्च को इस मामले में सीजेएम देव कुमार खत्री की कोर्ट में सुनवाई हुई थी। इसके बाद जज ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। इस मामले की सुनवाई के लिए बुधवार को फिल्म अभिनेता सलमान खान, सैफ अली खान, अभिनेत्री नीलम, सोनाली और तबू मुंबई से जोधपुर पहुँचे थे। सलमान जोधपुर के ताज पैलेस होटल के कमरा नंबर 11 में रुके हुए थे। बुधवार की रात सलमान सो नहीं सके। पूरी रात बेचैनी भरी गुजरी। वे परिवार के साथ स्विमिंग पूल के किनारे बैठे दिखे थे। सितंबर अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में फिल्म हम साथ साथ हैं की शूटिंग के दौरान सलमान खान पर चार मामले दर्ज किए गए थे। पहला मामला भवाद गांव केस का है। यहां 27 सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे की रात को एक हिरण के शिकार का आरोप सलमान पर लगा। सीजेएम कोर्ट ने 17 फरवरी 2006 को सलमान को दोषी करार देते हुए एक साल की सजा सुनाई। हाईकोर्ट ने इस मामले में सलमान को बरी कर दिया। फैसले के खिलाफ राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ट गई है। दूसरा मामला घोड़ा फार्म हाउस में 28 सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे की रात को दो हिरणों के शिकार का आरोप सलमान पर लगा। सीजेएम कोर्ट ने 10 अप्रैल 2006 को उन्हें दोषी करार देते हुए पाँच साल की सजा सुनाई, लेकिन सलमान हाईकोर्ट से बरी कर दिए गए। इस मामले में भी राज्य सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में अपील की है। इतना ही नहीं, तीसरा मामला यानी आर्म्स एक्ट में सलमान पहले ही बरी कर दिए गए हैं। आरोप था कि 22 सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को सलमान खान के कमरे से पुलिस ने एक रिवॉल्वर और राइफल बरामद की थी। चौथे और आखिरी काले हिरण मामले में जोधपुर कोर्ट ने उन्हें दोषी करार दिया। शूटिंग के दौरान शिकार का आरोप बताते चलें कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में जोधपुर में अपनी फिल्म हम साथ साथ हैं की शूटिंग के दौरान सलमान खान पर काले हिरण का शिकार करने के आरोप लगे थे। इस केस में उनको गिरफ्तार भी किया गया था। सलमान खान को पाँच दिनों तक जेल में रहना पड़ा था। 22 सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को उनके कमरे से पुलिस ने एक रिवॉल्वर और राइफल बरामद की थी। सलमान के खिलाफ दर्ज कराया केस वन अधिकारी ललित बोड़ा ने इस मामले में जोधपुर के लूणी पुलिस थाने में 15 अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को सलमान खान के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाई थी। पुलिस द्वारा दर्ज एफआईआर के मुताबिक सलमान खान ने 1 से 2 अक्टूबर उन्नीस सौ की दरमियानी रात कांकाणी गांव की सरहद पर दो काले हिरणों का शिकार किया था। 28 मार्च को पूरी हुई अंतिम बहस अभियोजन पक्ष की ओर से इक्यावन गवाह की सूची कोर्ट में पेश की गई थी, जिसमें से 28 गवाहों के बयान करवाए गए। बचाव पक्ष की ओर से भी मामले में बचाव के दस्तावेज कोर्ट में पेश किए गए। इसके बाद सभी मुलजिमों के बयान लेने के बाद दोनों पक्षों की ओर से अंतिम बहस गत 28 मार्च को पूरी कर ली गई थी। सभी को पेश होने का दिया था आदेश। सीजेएम ग्रामीण देवकुमार खत्री की कोर्ट ने मामले में फैसला सुनाने के लिए आज का दिन मुकर्रर करते हुए सभी आरोपियों को कोर्ट में पेश होने की हिदायत दी थी। इस मामले में सरकार की ओर से पक्ष रखते हुए लोक अभियोजन अधिकारी भवानी सिंह भाटी ने पैरवी करते हुए कोर्ट के समक्ष सभी गवाह, दस्तावेज और आर्टिकल पेश किया था। क्या हुआ एक से दो अक्टूबर उन्नीस सौ अठानवे की रात चश्मदीदों के मुताबिक एक अक्टूबर उन्नीस सौ अठानवे को जोधपुर के कांकाणी गांव में रात के करीब दो बजे खेत के आसपास अंधेरे में हेडलाइट की रोशनी चमकी। सफेद रंग की जिप्सी एक ही इलाके में लगातार घूम रही थी। गांव के लोगों को समझते देर नहीं लगी कि यहाँ शिकारी आधम के हैं, काले हिरण के शिकार की कोशिश में हैं। लाठी डंडों के साथ दौड़े थे गांव के लोग। गोली की आवाज जब सुनाई दी तो शक यकीन में बदल गया। आधी रात को गोली चलने की आवाज आई तो गांव वाले जग गए और लाठी डंडों के साथ उस तरफ दौड़ पड़े जिधर से आवाज आई। वहां पहुंचे तो देखा दो काले हिरणों का शिकार किया गया है। इसके लिए जिप्सी में सवार होकर कुछ आधुनिक से दिखने वाले नौजवान लड़के लड़कियां आए हैं। पीछा किया तो जिप्सी लेकर भागे शिकारी। ग्रामीणों ने पीछा किया तो तमाम शिकारी जिप्सी लेकर भाग खड़े हुए। हालांकि चश्मदीद बताते हैं कि भागते जिप्सी में बैठे सलमान को लोगों ने तुरंत पहचान लिया, लेकिन अदालती सुनवाई के दौरान छोगाराम अपने बयान से पलट गया, बल्कि मेडिकल सर्टिफिकेट बनवाकर कोर्ट में अर्जी लगा दी कि उसे कुछ याद नहीं रहता, लिहाजा उसे गवाही से अलग रखा जाए।